Sudhir sir official YouTube channel पे आप लोगों का स्वागत है। इस सीरीज में हम लोग करके आ रहे हैं Pinnacle की पॉपुलर बुक 6800 प्लस TCS MCQ, जो पॉपुलर बुक है एसएससी पीवाईक्यू के फॉर्म में, यानी प्रीवियस ईयर पेपर जिसमें CGL, CPO, CHSL, MTS के लेटेस्ट पेपर के क्वेश्चन है, उसके 5th edition book, जो एडिशन है वो कौन सा है, 5th edition. इस बुक का मैं क्या करा रहा हूं, वीडियो सॉल्यूशन करा रहा हूं। यानी इस बुक का मैं कंप्लीटली आपको one by one chapter wise एक एक क्वेश्चन की मैं वीडियो सॉल्यूशन कराने वाला हूं, जिसमें से हमने नंबर सिस्टम टॉपिक जो है, जिसमें इस बुक में है टोटल 277 क्वेश्चन, और ये पूरा का पूरा मैंने वीडियो सॉल्यूशन के थ्रू एक एक क्वेश्चन ऑलरेडी करा चुका हूं। जो 5th edition है वो सबसे लेटेस्ट एडिशन है। अगर आपके पास लेटेस्ट एडिशन है तो सारे क्वेश्चन आपके मैच करेंगे। दूसरा टॉपिक जो हमारा चल रहा है LCM and HCF. LCM और HCF टॉपिक से टोटल 125 क्वेश्चन है। 125 क्वेश्चन में से 1 से लेकर 90 क्वेश्चन तक ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। इस वीडियो में हम मूव करेंगे 91 क्वेश्चन से लेकर के आगे की तरफ, और इसके बाद एक और वीडियो आएगा, उसके बाद हमारा LCM और HCF टॉपिक भी पूरी तरह से फिनिश हो जाएगा। मैं चाहता हूं इस बुक को जितना जल्दी से जल्दी हो सके कंप्लीट कराऊं, इसके लिए आपका सपोर्ट चाहिए। और आप अगर ऑनेस्टी से, ईमानदारी से अगर तीन काम करते हो तो मैं इस बुक को जल्दी से जल्दी कंप्लीट करा दूंगा। पहला, वीडियो सेशन पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ऑनेस्टी से किया करो। सेकेंड, जितना ज्यादा हो सके ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दो। शेयर करने से क्या बेनिफिट होगा कि मैं नंबर ऑफ वीडियो बढ़ा दूंगा तो आपका ये बुक बहुत जल्दी फिनिश हो जाएगा, और इससे मेरे को भी लोग जानेंगे कि मैथ पढ़ने का नजरिया किस तरह से होना चाहिए। क्योंकि मैं यहाँ पे सिर्फ आपको बुक का सॉल्यूशन नहीं करा रहा हूं, इस बुक के सॉल्यूशन से टोटली डिफरेंट होगा मेरा सॉल्यूशन। मैं आपको exam oriented approach, logical approach, short approach के साथ क्वेश्चन सिखाता हूं कि किस तरह से एग्जाम में कम टाइम में करते हैं। थर्ड, हर एक वीडियो में आप चाहे कहीं भी किसी भी एक्स वाई जेड टीचर से पढ़े होंगे, आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो थर्ड, आप अगर आपको कुछ भी नया सीखने को मिलता है तो आप कमेंट्स करके जरूर बताओ कि इस सीरीज से आपको हेल्प मिल रहा है या नहीं। कमेंट्स करके आपको जरूर बताना है। चलिए देर नहीं करते हम स्टार्ट करेंगे। LCM HCF टॉपिक में टोटल है 125 क्वेश्चन, जिसमें से 1 से लेकर के 90 क्वेश्चन तक ऑलरेडी फिनिश हो चुके हैं। 91 से आगे की तरफ मूव करते हैं। चलिए 91, ये सारे क्वेश्चन तो ऑलरेडी हो चुके हैं, रुक जाइएगा। 90 क्वेश्चन तक हमारा हो चुका था लास्ट क्लास में। 91 से आते हैं, देखिए क्वेश्चन क्या दिया गया। The ratio of LCM of two number to the sum of the same number is twelve is to seven, okay, HCF is 4। आगे बढ़ा बोला गया है what is the product of this two number. देखो ध्यान से, हमारे पास LCM और उस दो नंबर का सम दिया का रेशियो दिया गया है कितना, ट्वेल्व is to seven, ये क्वेश्चन में दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं।
हमारे पास दिया गया HCF 4, अगर HCF 4 है तो नंबर क्या होगा, मैंने लिखना सिखाया था फोर ए फोर बी, और ए और बी क्या होने चाहिए, को प्राइम होने चाहिए, ये तो मैंने सिखा चुका हूं आपको। अब देखो ध्यान से, इन दोनों का LCM क्या होगा, इन दोनों का LCM जो कॉमन है वो LCM में कॉमन होगा, ए और बी में कोई कॉमन नहीं तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, यानी LCM कितना हो गया फोर ए बी। इन दोनों नंबर का सम ऐड करोगे तो 4 कॉमन कर लो, ये क्या हो जाएगा ए प्लस बी। अब देखो ध्यान से, LCM अपॉन सम, उसका रेशियो कितना है ट्वेल्व बाई सेवन, रेशियो कितना है ट्वेल्व बाई सेवन, यही कर दिया। 4 से 4 हमने कैंसिल कर दिया। अब देखो ध्यान से, हमारे पास आया कि दो नंबर का प्रोडक्ट 12 होना चाहिए और उनका सम क्या होना चाहिए, 7 होना चाहिए। बहुत सारे लोग इसमें फॉर्मूला लगाना शुरू करते नहीं, हम छोटे छोटे नंबर्स के बारे में तो नॉलेज होनी चाहिए। Four into three twelve, four in plus three seven, यानी हमें न, ये पता चल गया कि फोर इंटू थ्री क्या होता है 12 और फोर प्लस थ्री क्या होता है 7, तो हमारा ट्वेल्व बाई सेवन आ जाएगा। यानी नंबर हमें ये पता चल गया कि ए और बी क्या हो सकते हैं, 4 और 3 हो सकते हैं, ए की वैल्यू 4 और बी की वैल्यू 3 हो सकता है। तो चलो, तो देखो ध्यान से नंबर क्या हो जाएगा, ए की वैल्यू अगर 4 लूंगा तो फोर इंटू फोर सिक्सटीन और बी के जगह पे रखूंगा 3 तो थ्री, फोर इंटू थ्री यानी 12। हमें क्या करना है, दोनों का प्रोडक्ट नंबर का प्रोडक्ट चाहिए, मल्टीप्लाई कर लो, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह और तीन उन्नीस, one ninety two. Option A. MTS 14/7/2022 को मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन था। तो देखो स्टेटमेंट जो कहे उसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन करेंगे, आसानी से क्वेश्चन बन जाएगा। Move to the next question. Next question में देखो क्या दिया गया हमारे पास, what is the least number which when divided इतना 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 लीव्स रिमाइंडर इतना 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 रिस्पेक्टिवली। ऐसे क्वेश्चन में करते क्या है, सबसे पहले देखो ध्यान से, सबसे पहले इन तीनों का हम लेंगे क्या LCM. LCM लो, LCM कितना है 60, 84 और 96 का LCM. अब देखो ध्यान से, टेबल की नॉलेज है, मैं कई बार बोलता हूं 1 से 30 तक टेबल आपको आना चाहिए। देखो कौन कौन से टेबल आपके फिंगर टिप्स पे होना चाहिए, 1 टू 30 तक टेबल आना चाहिए। उसके बाद 31, 37, 31, 37, 36, 45 एंड 73 का टेबल आना चाहिए, आपके फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। अगर ये फिंगर टिप्स में है इन तो आप आसानी से क्वेश्चन कर लोगे। कैसे, देखो ध्यान से, 12 का टेबल 12 into five, twelve into seven and twelve into eight, बारह इंटू पांच साठ, बारह इंटू सात एट्टी फोर और बारह इंटू आठ छियानवे। तो LCM हमें बताना है, तो LCM में 12 तो होगा जो कॉमन है 12। अब जो 5 7 8 में कुछ भी कॉमन नहीं है ना, कुछ भी कॉमन नहीं है तो मल्टीप्लाई कर दो, five into seven into eight LCM मिल गया। देखो LCM कितना हो गया, बारह पांच साठ, साठ इंटू सात चार सौ बीस, चार सौ बीस इंटू आठ। अब बताओ LCM कितना आ गया, जीरो, आठ दूनी सोलह, बत्तीस और एक तैंतीस, इतना आ गया। अब समझना बात को, देखो ध्यान से, ये तो आया, ये कहलाता नंबर, लेकिन हर एक देखो 60 से डिवाइड होने पे 28, रिमाइंडर 84 से 52 और इतना, तो इसका डिफरेंस देखो क्या सेम आ रहा है, 60 माइनस ट्वेंटी एट यानी 32, 84 माइनस 52 यानी कि 32 और 96 माइनस 64 यानी कि 32 डिफरेंस आ रहा है। तो वो हम क्या कर देते हैं माइनस, यानी जो नंबर जो होगा तो LCM माइनस वो डिफरेंस, यानी कि 3360 माइनस कितना 32। अब देखो कितना हो जाएगा 8233, 3328 आ जाएगा आपका answer. Option number D is the right answer. आसानी से हमने कर लिया क्वेश्चन। I hope ये समझ में आ गया होगा आपको कि किस तरह से क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 92 के बाद क्वेश्चन नंबर 93 आपकी स्क्रीन पे दिया गया है, आप क्वेश्चन को डील कीजिएगा या आपको चलो करा देता हूं। 93, 93 पे आ जाइए। 93 में क्वेश्चन क्या दिया गया है कि p is equal to 2 पे पावर 5 इंटू 3 पे पावर 8। ओके, क्या इसको अनदर वे से किया जा सकता था क्या? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आगे बढ़ते हैं यार, इतना टाइम नहीं है। चलो, p is equal to इतना, q is equal to इतना, if the highest common factor of p and q, आगे बढ़ते हैं, इज इतना, what is the value of k। देखो ध्यान से, p की वैल्यू दे रखी है कितना हमारे पास, 2 पे पावर 5 इंटू 3 पे पावर 8, कोई दिक्कत नहीं है। Q की वैल्यू दे रखा है, Q की वैल्यू कितना दे रखा है, 2 का क्यूब इंटू 3 पे पावर k, और HCF, इन दोनों का हमें HCF दे, दे रखा है, HCF कितना दे रखा है, 2 का क्यूब इंटू कितना, 3 का क्यूब। और देखो ध्यान से, मैंने आपको बताया था, सबसे पहले फोकस करो जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था कि HCF जो होता है उस केस में क्या करते हैं, कॉमन तो लेते हैं, कॉमन तो लेते हैं लेकिन लोएस्ट पावर लेते हैं, तो इसका लोएस्ट पावर ये लिया गया है। अब इन दोनों में बताओ, हमें LCM में ये जो लिया गया है, सॉरी HCF में ये जो लिया गया है वो लोएस्ट पावर है, यानी k की वैल्यू यहाँ पे लोएस्ट कितना होना चाहिए, क्योंकि ये 8 है और ये 3 होगा तभी तो लोएस्ट वाला कॉमन लेंगे तो HCF में आएगा, यानी k की, k की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, 3। देखो ध्यान से, option number C correct answer हो जाएगा। आसानी से हमने कर लिया। एमटीएस 15/7/2022 में पूछा गया है, हमारा 92 क्वेश्चन पूछा गया था, एमटीएस 14/7/2022 में पूछा गया था, इसको भी हमने कर लिया आसानी से। चलिए नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या दिया गया है, find the smallest number which when divided by इतना एंड इतना Leaves the leaves the remainder seven in each case. देखो ध्यान से, हमें बताना है second largest, second smallest number, और जो 81 और 63 से डिवाइड करोगे तो सात रिमाइंडर आना चाहिए। मैंने एक कॉन्सेप्ट बताया था, देखो ध्यान से, यहाँ पे आपको पता चल रहा है नाइन कम नाइन इंटू नाइन होता है एट्टी वन, या इसको ब्रेक कर सकते थे नाइन इंटू सेवन, यानी अगर नाइन का मल्टीपल आ जाए, यानी वहां पे लगाओगे डिजिट सम, यानी नाइन से डिवाइड होने पर रिमाइंडर सेवन, यानी कि जो ऑप्शन होगा उसका डिजिट सम क्या होना चाहिए, रिमाइंडर के बराबर, यानी सेवन होना चाहिए। देखो ध्यान से, डिजिट सम, डिजिट सम जहां पे नाइन आता है उसको हटा देते हैं ऐड करने पे, छह दो आठ एक नौ, नाइन खत्म हो गया, डिजिट सम यहाँ पे कितना हो गया चार, चार एक पांच एक छह एक सात, डिजिट सम यहाँ पे सात आ गया। यहाँ पे देखो ध्यान से, छह तीन हट गया, दो एक तीन, डिजिट सम, डिजिट सम कितना आ गया तीन। यहाँ पे देखो ध्यान से, सात एक आठ एक नौ हट गया, सिर्फ डिजिट सम आएगा तीन। बताओ नाइन से डिवाइड होने पर रिमाइंडर सात, रिमाइंडर सात का मतलब डिजिट सम क्या आना चाहिए सेवन, सेवन एक ही केस में है, option number B correct answer. तो हमने क्या किया यहाँ पे, स्मार्ट अप्रोच किया कि स्मार्ट अप्रोच से हम डायरेक्टली क्वेश्चन सोल्व कर सकते हैं, यानी कि हमें ये पूरा का पूरा बेसिक बुक के लैंग्वेज की तरफ नहीं जाना है। हम मैं ये कॉन्सेप्ट कई बार बता चुका हूं, अगर आपने वन से लेकर के 93 क्वेश्चन तक मेरी वीडियो सॉल्यूशन देखा होगा तो ये चीजें मैंने कई बार सिखाया हूं। अब आते हैं बेसिक कॉन्सेप्ट पे, यानी जो कॉन्सेप्ट कहता है उसके ऊपर कि कैसे क्वेश्चन को डील करेंगे। ध्यान से देखिएगा, कॉन्सेप्ट ये कह रहा है कि 81 और 63 का LCM लेना पड़ेगा। 81 और 63 का LCM कैसे लोगे, LCM ब्रेक कर लो, 9 इंटू नाइन, इसको ब्रेक कर सकते हो nine into seven, nine common है तो LCM में नाइन होगा, इन दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, यानी सेवन इंटू नाइन मल्टीप्लाई कर दोगे, LCM कितना हो गया देखो ध्यान से, अगर मैं बात करूं nine into nine eighty one, eighty one into seven, यानी LCM कितना हो गया सेवन आठ सात छप्पन, इतना आ गया हमारे पास LCM. तो जो नंबर होगा, देखो ध्यान से, जो नंबर होगा वो होता है LCM इंटू के, के मतलब कांस्टेंट टर्म, और प्लस जो रिमाइंडर है वो है कितना है सेवन, तो ये हमारा नंबर आ गया। अब देखो ध्यान से, ये नंबर आ गया। अब देखो ध्यान से, हमारे पास कॉमन सेंस लगाओ, देखो ध्यान से, के की वैल्यू हमें सेकंड स्मॉलेस्ट चाहिए, यानी स्मॉलेस्ट पहला के की वैल्यू तो वन लेने पे होगा, लेकिन सेकंड स्मॉलेस्ट चाहिए यानी के की वैल्यू हमें टू लेना पड़ेगा, तो नंबर क्या हो जाएगा टू लो, LCM कितना है five sixty seven into two plus seven, ये हो जाएगा। अब देखो ध्यान से, मल्टीप्लाई करने जा रहे हैं हम लोग, सात दूनी चौदह, छह दूनी बारह, एक तेरह, और पांच दूनी दस, एक ग्यारह, और प्लस सात, यानी कितना हो गया वन वन, चौंतीस प्लस सात यानी इकतालीस। देखो Option B correct answer आ गया। तो ये था हमारा कॉन्सेप्चुअल अप्रोच, और हमने जो इससे पहले किया था वो था हमारा स्मार्ट अप्रोच। स्मार्ट अप्रोच अगर सीखना है तो आपको इस वीडियो के लास्ट में भी बता दूंगा, मेरा मैथ स्पेशल बैच आने वाला है, मैथ स्पेशल बैच, और उसमें फर्स्ट 300 स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही मिनिमम फी पे वो कोर्स है, तो आप उसको अवेल कर सकते हो, यानी मेरे साथ पढ़ सकते हो। चलिए next, what is the greatest number which divides इतना एंड इतना, लीव्स रिमाइंडर 4 एंड 2 रिस्पेक्टिवली। समझो बात को, हमें क्या चाहिए? ग्रेटेस्ट नंबर। ग्रेटेस्ट नंबर यानी हमें HCF वाला केस चाहिए। उस केस में हम क्या करते हैं, इसमें से उसका रिमाइंडर माइनस करते हैं। रिमाइंडर माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा 780। दूसरे वाले का रिमाइंडर माइनस करो, इससे इसका माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा 855। और इसका हम क्या लेते हैं, HCF। इन दोनों का हम क्या लेते हैं, HCF। अब देखो ध्यान से, अब एक तो तरीका है गो थ्रू ऑप्शन चले जाते, लेकिन देखो ध्यान से कॉमन सेंस लगाओ, हमें ग्रेटेस्ट नंबर चाहिए बड़ा से बड़ा, और हमें चाहिए क्या, HCF चाहिए। What is the greatest number which when divide, ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें से कॉमन सेंस लगाओगे कि बड़ा से बड़ा नंबर क्या कॉमन आ रहा है। एक तो मेरे को दिख रहा है कि 5 कॉमन आ रहा है। देखो ध्यान से मैं आपको बताना चाहूंगा, 5 से ये भी होगा तो 5 कॉमन कर लो, 5 इंटू, या डिफरेंस ले लें क्या, डिफरेंस भी ले सकते हैं, डिफरेंस भी लेकर के कर सकते हैं, लेकिन डायरेक्टली कॉमन कर लेते हैं 5 से। 5 1 जा 5, कितना बचा 28, 5 5 जा 25, 5 6 जा। यहाँ पे 5 से मल्टीप्लाई करोगे तो 5 इंटू 5 1 जा 5 35, 5 7 जा 5 1 जा। अब देखो ध्यान से, क्या इसके अलावा और कोई भी कॉमन है? नहीं कॉमन हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? देखो ध्यान से, 19 क्या है, 19 को लिख सकता हूं, 3 और कॉमन आ सकता है ना, हाँ 7 1 8 1 9, 3 कॉमन है, यहाँ पे भी 5 6 11 3 कॉमन है, तो 5 इंटू 3 यहां से और खींच लो, 3 खींचोगे तो 3 5 15, 3 दूनी 6, यहां से 5 इंटू 3 कॉमन कर लोगे, 3 खींच लो तो 3 5 15, 3 7 21। अब देखो ध्यान से, 52 हो गया और 57 में कोई भी कॉमन नहीं है, तो ये इन दोनों में दो ये दोनों कॉमन हो गए, यानी कि HCF कितना आ गया, 15 आ गया। क्या 30 पॉसिबल है HCF? नहीं पॉसिबल है, क्योंकि 30 से ये नंबर नहीं कट पाएगा, तो HCF कितना हो जाएगा, 15 इज द राइट आंसर। ठीक है, आसानी से कर लोगे। अब देखो 52 और 57 में कुछ भी कॉमन नहीं था ना, कैसे? क्योंकि इसको 13 इंटू फोर लिखते, इसको 19 इंटू थ्री लिखते, कुछ भी कॉमन नहीं था तो HCF में नहीं आता। तो हमारा बड़ा से बड़ा कॉमन कौन सा हो गया, 15, तो 15 इज द राइट आंसर। चलिए नेक्स्ट।
नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या कर सकते हो, एक और तरीका इसका बता दूं। देखो स्मार्ट अप्रोच और तरीके से कर सकते हो। देखो डरने की जरूरत नहीं, जैसे जैसे क्वेश्चन, ये तो वही होगा कि 780, दूसरा क्या होगा 855। अब देखो कॉमन सेंस लगाओ। देखो सबसे पहले हमें कहा गया है ग्रेटेस्ट नंबर, ग्रेटेस्ट नंबर इन सभी में चारों में सबसे बड़ा नंबर कौन सा है ये, और वो क्या होगा इन सभी का HCF होगा आंसर में। तो HCF क्या, HCF का डेफिनेशन आप जानते हो कि वो बड़ा से बड़ा नंबर जो दोनों को डिवाइड करे। देखो ध्यान से, 30 इसको तो डिवाइड कर देगा, क्या ये 30 इसको डिवाइड कर पाएगा? नहीं, क्योंकि जीरो यहां पे है तो नहीं हो पाएगा, यानी खत्म हो गया। अब नेक्स्ट इन सभी में बड़ा नंबर कौन सा है, 15, चेक कर लो, 15 से ये डिवाइड हो रहा है, 15 पांच पचहत्तर, 15 दूनी 30, ठीक है, 15 पांच पचहत्तर, 15 सात एक सौ पांच, यानी ये नंबर जो दोनों है 15 से डिवाइड हो रहा है, तो यही HCF होगा, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये दोनों स्मॉल हैं, हमें चाहिए ग्रेटेस्ट नंबर। देखो एमटीएस 15/7/2022 को तो स्मार्ट अप्रोच से हमने आसानी से कर लिया, अदरवाइज आप कॉन्सेप्चुअल अप्रोच से भी जा सकते हो। चलिए move to the next, LCM बताना है हमें फ्रैक्शन का। तो फ्रैक्शन का LCM बताने के लिए क्या करते हैं, ऊपर का LCM लो, ऊपर का LCM सबसे बड़ा नंबर 8 सभी से डिवाइड हो रहा है, यानी 8 हो जाएगा, 8 हो जाएगा। नीचे का क्या लेंगे, एलसी, सॉरी नीचे का लेंगे HCF. अब सबसे बड़ा इन तीनों में कॉमन क्या आ रहा है, 3, 3 ही कॉमन है, यानी 3, यानी LCM कितना हो गया 8/3। एमटीएस 19/7/2022 को आफ्टरनून शिफ्ट में पूछा गया है, आसानी से कर लोगे। चलिए move to the next, find the largest number with which when इतना इतना are divides then leaves the remainder 1 and 3 respectively. वही चीजें हैं, हमें ग्रेटेस्ट नंबर चाहिए यानी HCF। पहले हम क्या करते हैं, इसका रिमाइंडर माइनस करते हैं, यानी 393 हो गया। दूसरे वाले केस में क्या है, इसको इससे माइनस करेंगे, यानी कितना माइनस करना है हमें, 3 माइनस करना है, यानी 655 हो गया, 655 ही हुआ, हाँ जी। अब हमें बताना क्या है, ग्रेटेस्ट नंबर चाहिए। अब देखो ध्यान से, मेरे को एक चीज कॉमन समझ में आ रहा है, 3 से ये नंबर हट रहा है, 5 5 10 6 16, नहीं 3 से तो नहीं होगा, और क्या हो जाएगा 658 में यहां पे 3 माइनस करना है ना, तो कितना माइनस होगा, 655 ही होगा। अब देखो क्या किया जाए, 5 5 10 6 16 हो गया ना। हम्म, अब देखो, जो देखो ध्यान से समझना बात को, लार्जेस्ट नंबर तो यही होगा, यानी हमें इसका क्या लेना पड़ेगा माइनस। अभी जस्ट इससे पहले भी केस किया था ना हम लोगों ने, देखो ध्यान से, ये वाला केस, यही वाला केस तो यहाँ पे भी अप्लाई हो रहा है, यानी इसका चाहिए हमें HCF।
HCF चाहिए। अब देखो ध्यान से, कॉमन सेंस लगाओगे तो अगर मैं बात करूं तीन से नंबर कटना चाहिए यार, सिक्स फाइव एट है ना, सिक्स फाइव एट पे रिमाइंडर सिक्स फाइव फाइव आ गया, पाँच पाँच दस छः सोलह, तीन से तो डिवाइड नहीं होगा। ये है और दोनों ऑड है, ऑड है तो किससे डिवाइड हो सकता है? अगर मैं यहाँ पे देखो ध्यान से, यहाँ पे मैं लेना चाहूं, ये तो तीन से हो रहा है, वो तीन से नहीं हो रहा है, और हमें ये नंबर चाहिए, बड़ा नंबर 143 चेक करना पड़ेगा। ऐसे तो हम करते रह जाएंगे। एक तो डिफरेंस ले लो, डिफरेंस लेने पे क्या आ रहा है देखते हैं। देखो ध्यान से डिफरेंस लो, पांच में से डिफरेंस ऑफ डिफरेंस वाला कॉन्सेप्ट कर लेते। पहले मैंने देखा कि बहुत लेंदी हो रहा था तो डिफरेंस ऑफ डिफरेंस लो, पांच माइनस तीन यानी दो, पांच में से पंद्रह में से नौ जाएगा तो सिक्स हो गया, और यहाँ पे सिक्स में से तीन जाएगा, देखो ध्यान से सिक्स में से तीन जाएगा तो कितना हो जाएगा, पांच में से तीन जाएगा दो आ गया। अब देखो ध्यान से, इसको मैं ब्रेक कर सकता हूं, देखो ध्यान से HCF क्या होता है, हाईएस्ट नंबर जो क्या करे इन दोनों को डिवाइड कर पाए, ठीक है, यही होता है ना। तो देखो ध्यान से कॉमन सेंस लगाओ, क्या दो सौ बासठ ये दोनों को डिवाइड कर पा रहा है? नहीं कर पा रहा है। अब क्या करें, तो इसको हम इसके एक फैक्टर को ब्रेक करें तो टू इंटू मेरे को दिख रहा है वन थ्री वन, दो से तो ये नहीं डिवाइड, ये तो डिवाइड हो रहा है, ये दोनों डिवाइड नहीं होते, HCF तो दो होगा नहीं, लेकिन 131 से ये तीनों डिवाइड हो रहे हैं। देखो ध्यान से 131 से ये भी डिवाइड हो रहा है दो टाइम्स में, 131 से ये तीन टाइम्स में, 131 से ये फाइव टाइम्स में, तो एक ही ऑप्शन है, option number D is the right answer. तो हमने डिफरेंस ऑफ डिफरेंस निकाल लिया। अगर ये छोटा नंबर होता तो डिवाइड डायरेक्टली करके देख लेते। तो ये भी कॉन्सेप्ट मैंने आपको सिखा चुका हूं, नंबर सिस्टम में भी बताया हूं और LCM और HCF में भी बताया हूं। तो जैसे भी क्वेश्चन कहे आपको डरना नहीं है, आप क्वेश्चन आसानी से कर सकते हो। चलिए move to the next. Next में देखो क्या दिया गया है, K one and K two are two distinct prime number. K one और के टू जो हैं वो दो डिस्टिंक्ट क्या है, प्राइम नंबर है, यानी अभाज्य संख्या है। आगे बढ़ते हैं, what is the product of, what is the product of highest common factor यानी HCF and least common multiple of K one and K two. देखो ध्यान से, हमारे पास के वन और के टू दो प्राइम नंबर हैं, ये क्या है, प्राइम नंबर है, प्राइम नंबर है। तो प्राइम नंबर है तो इनका HCF क्या होगा, अगर कुछ भी कॉमन नहीं है तो HCF होता है वन, बता चुका हूं। अब इन दोनों का LCM बताना है K one and K two का, क्योंकि लिस्ट कॉमन मल्टीपल यानी K one and K two का कुछ भी कॉमन नहीं है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा K one into K two, यानी क्या हो गया के वन के टू। अब हमें क्या कहा गया है, अब हमें जो क्वेश्चन कहा गया है कि प्रोडक्ट बताना है, एल प्रोडक्ट किसका बताना है, HCF और LCM का प्रोडक्ट बताना है। HCF है वन, LCM है के वन के टू, तो फाइनली आंसर क्या आ जाएगा, के वन के टू आ जाएगा। जो भी आपका आंसर हो के वन के टू, ये सभी क्या हो जाएंगे, गलत हो जाएंगे। तो हमने आसानी से कर लिया। एमटीएस बीस सात दो हजार बाईस का क्वेश्चन पूछा गया है। Move to the next.
Two wire of length, two wire of length इतना एंड इतना are both are cut into pieces of length x centimetre each. X is the an integer, find the maximum value of x. यानी बड़ा से बड़ा लेंथ हमको कट करना है और दोनों इक्वल होने चाहिए लेंथ, यानी हमें क्या बताना पड़ेगा, बड़ा से बड़ा HCF, HCF। अब देखो ध्यान से, एक मीटर में वह एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, 100 सेंटीमीटर होता है, ये आप तो जानते हो। तो सभी को सेंटीमीटर में बदल लो, सभी को सेंटीमीटर में बदलो। देखो 100 इंटू दस इंटू सौ यानी एक हजार प्लस चौवन, एक हजार चौवन हो गया पहला। दूसरा वाला क्या है, ग्यारह इंटू सौ, ग्यारह सौ प्लस छप्पन यानी ग्यारह सौ छप्पन सेंटीमीटर। दोनों को हमने सेंटीमीटर में कर लिया। अब हमें क्या चाहिए, मैक्सिमम वैल्यू, यानी इनका चाहिए हमें HCF बताना है, HCF क्या होगा, HCF क्या होगा। अब देखो ध्यान से, एक तो डिफरेंस ऑफ डिफरेंस करके भी किया जा सकता है। कैसे, इन दोनों का डिफरेंस, जैसे अभी हमने क्वेश्चन किया था ना, देखो ये वाला डिफरेंस ऑफ डिफरेंस निकाल लेते, तो यहाँ पे भी डिफरेंस निकाल लो इन दोनों का। रुको, यहाँ पे डिफरेंस निकाल लो, देखो ध्यान से, छह में से चार जाएगा दो, फाइव में से फाइव जाएगा जीरो, यहाँ पे बचा ग्यारह, ग्यारह में से दस जाएगा इतना। अब देखो ध्यान से, हमें बड़ा से बड़ा नंबर HCF चाहिए। HCF क्या होता है, बड़ा से बड़ा। सबसे पहले देखो क्या 56, इसमें से कुछ भी कब, कभी भी 56 बन सकता है क्या? अगर 2 कॉमन करूं तो 51 आ रहा है, नहीं बन रहा है ना। अगर मैं 2 कॉमन करूं, 2 कॉमन भी कर लूं तो 56 तो कभी बनेगा नहीं, यानी 56 तो पॉसिबिलिटी नहीं है। अब आ जाओ ध्यान से, अब बयालीस, 42 कभी बन सकता है क्या? नहीं बन सकता है, क्योंकि किसी भी ब्रेक करोगे, मान लो इसको 2 इंटू अगर ब्रेक करूं तो कितना हो गया 5 और 1, नहीं बन सकता, नहीं बन सकता। अब देखो लास्ट में ये बचा, अब इन दोनों में हमें तो बड़ा चाहिए HCF, पहले 34 को चेक कर लो, क्या मैं बना सकता हूं 34? देखो ध्यान से, इसका फैक्टर या तो HCF ये होता, क्योंकि ये तो डिवाइड नहीं कर पा रहा है तो HCF तो होगा नहीं। 2 इंटू देखो कितना है, 51 है, 51 को लिख सकता हूं 17 इंटू तीन, अब 17 इंटू टू यहां पे लिख सकता हूं 34, 34 इंटू थ्री, थ्री से तो देखो ध्यान से, 3 से ये नहीं कैंसिल हो रहा है ना, तो 3 तो काम हो गया खत्म, 34 आ जाएगा हमारा HCF, क्योंकि 34 से देखो ध्यान से 34 इंटू थ्री ये हो जाएगा, 34 से ये भी कैंसिल हो जाएगा और 34 से ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो HCF यहीं आ जाएगा। Option number C is the right answer. कभी भी 20 से 28 तो बना नहीं सकते क्योंकि इसमें 7 तो है नहीं, तो 7 है नहीं तो ये कभी भी पॉसिबिलिटी है ही नहीं। तो हमारा आंसर आ गया, हमने आसानी से कर लिया इस क्वेश्चन को भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के देखिए, question number 100, 6 bell commence.
Commence tolling together at 7:59 AM. Okay, they toll at interval of 3, 6, 9, 12 and 15 second respectively. How many times will they toll together till 8:16 AM तक वो कितना क्या होंगे, कितनी बार बजेंगे, ये क्वेश्चन कहा गया है। एक्सक्लूडिंग द टोल 7:59, यानी जो सात बज के उनसठ मिनट पे बजा था उसको छोड़ना है, एक्सक्लूड करना है, बाहर निकाल देना है। देखो ध्यान से, तो पहले हम क्या लेते हैं, 3 6, ऐसे क्वेश्चन मैंने करा चुका हूं, 9 12 एंड 15 का हमें क्या लेना पड़ेगा, LCM. अब देखो LCM कैसे लोगे, 15 और 12 का LCM कितना होता है, 60, 60 हो गया, इन दोनों का हटा दो। अब 60 में ये भी हट जाएगा, ये भी हट जाएगा, सिर्फ बचा 9। 9 को बोल सकता हूं 3 इंटू थ्री, एक 3 तो ऑलरेडी इसमें है, खत्म करो, इंटू 3 कितना हो जाएगा 180, क्योंकि ये 3 इसमें नहीं शामिल था, तो 180 हो गया। अब देखो ध्यान से, 180 क्या आया, हर चीज किसमें था, सेकंड में, यानी 180 सेकंड। 180 सेकंड को हम किसमें बदल दें, मिनट में, 60 से डिवाइड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, मिनट में आ जाएगा, यानी 3 मिनट। अब देखो ध्यान से, हमें बताना है number of times, how many times कितना बजा, तो खुद सोचो यहां से यहां तक कितना, खुद सोचो कितना मिनट है। अगर इसको हटा दें, क्योंकि हमें तो ये तो छोड़ना है ना, ये तो हमें छोड़ना है, यानी 8 से 8 16 हुआ, क्योंकि पहले स्टार्टिंग में क्या टोलिंग टुगेदर यहां पे, क्योंकि इसको तो हमें छोड़ना है, यानी 8 बजे से लेके 8:16 पर, यानी 16 मिनट हुआ, 16 मिनट, तीन तीन मिनट के अंतराल पे बजना है 3, यानी कितनी टाइम्स में, हाउ मेनी टाइम्स, यानी सिर्फ हमें इंटीजर वैल्यू लेना है, तीन थ्री फाइव जा होगा, फाइव पॉइंट समथिंग वाला, 5 टाइम्स बजेगा। देखो कौन सा आंसर है, option number A is the right answer. इस तरह से हमने क्वेश्चन को आसानी से कर लिया। आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा सर कि यहाँ पे 5 पॉइंट समथिंग आएगा, हाँ भाई, लेकिन हमें पूछा गया हाउ मेनी टाइम्स, टाइम्स तो फ्रैक्शन में डेसिमल में होगा नहीं, यानी 5 टाइम्स बजेगा, 5 टाइम्स होगा या 6 टाइम्स होगा या 7 टाइम्स, इस तरह से ही टाइम्स होगा। चलिए, तो ये हमारा आ गया आंसर। ये अच्छा क्वेश्चन है, इसको स्टार मार्क कर सकते हो, ठीक है। अब देखो थोड़ा सा इंफॉर्मेशन मैं दे दूं कि मेरा मैथ, जिसको भी आपको 3 चीजें पढ़नी है, अगर कॉन्सेप्ट सीखना है, कॉन्सेप्ट वो भी type wise and sequence wise arrange format में, लॉजिकल अप्रोच सीखना है, logical approach as well as smart approach सीखना है, और आप चाहते हो कि कैलकुलेशन आपकी बैरियर ना रहे कभी भी एग्जाम में, जिस तरह से मैं आपको सिखा रहा हूं, तो आप मैथ स्पेशल बैच मेरा आ रहा है, ये जो है आपका फिफ्थ दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा और 1 दिसंबर एडमिशन ऑलरेडी ओपन हो चुका है।
फर्स्ट 300 स्टूडेंट्स के लिए कोर्स की फीस बहुत ही मैंने मिनिमम रखा हूं ताकि हर कोई अफोर्ड कर सके। और कोई क्वेरी करनी है तो व्हाट्सएप नंबर यहां पे दिया गया है, आप व्हाट्सएप नंबर पे बात कर सकते हो, टीम आपको रिप्लाई कर देगा। ये हर एक गवर्नमेंट एग्जाम के लिए, CGL, CPO, CHSL, MTS, railway, सभी एग्जाम के लिए, सीडीएस, सभी एग्जाम के लिए कंबाइंड स्पेशल बैच है, ठीक है, और मेरे द्वारा पढ़ाया जाएगा। तो चलिए देर नहीं करते हुए हम और आगे की तरफ मूव करेंगे, क्योंकि और भी कंप्लीट करना है हमें, क्योंकि कल मैं आपको ये LCM HCF कंप्लीट करा दूंगा पूरी तरह से। तो आज जितना क्वेश्चन हो सकता है उसके बाद हम कल की तरफ मूव करेंगे। Find the smallest natural number x, okay, that must be subtracted from इतना, सो that इतना is divided by इतना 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 will leave five as the remainder in each case. ध्यान से देखोगे तो आसानी से कर लोगे क्वेश्चन को। हमें बताना है कि smallest number x must be subtract, किससे सबट्रैक्ट करना है, इतना से, यानी 1800 में से x subtract करना है और जो आएगा सो that आएगा कितना, 1800 माइनस एक्स, और उसको हम डिवाइड करें इतना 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 से, तो रिमाइंडर 5 हर एक केस में आ रहा है। तो पहले ये तो पता कर लें जो ये आएगा, जो ये आएगा वो किससे किससे डिवाइड होगा, 7 11 23 से डिवाइड होगा, 7 11 23 से डिवाइड होगा ना, ध्यान से देखोगे 7 11 23 से डिवाइड होगा ये चीजें। तो देखो ध्यान से LCM लो, 7 11 23 का LCM क्या होगा, कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा है ना, कुछ भी कॉमन आ रहा है नहीं आ रहा है, तो मल्टीप्लाई कर लो। 23 में 7 का मल्टीप्लाई कर लो, सतली के 21 14 और 2, वैसे भी 23 साते होता है 168, मैं डायरेक्टली बोलता हूं 1 टू 30 तक टेबल याद रखो। इंटू 11 का मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो गया, 11 की डिजिबिलिटी, 11 की मल्टीप्लाई करना आसान है, 1 6 प्लस 1 यानी 7, 6 प्लस 1 यानी 7 और 1 इतना आ गया। अब देखो ध्यान से समझना बात को, ये तो रहा ये, अब ये जो LCM आया, क्योंकि हमें किससे डिवाइड करना है, 1800 को डिवाइड करेंगे हम, तो चेक कर लेते हैं अगर 1800 को डिवाइड करेंगे तो कितना रिमाइंडर बच रहा है। देखो ध्यान से, 1800 को हम अगर इससे डिवाइड कर रहे हैं 1771, तो रिमाइंडर कितना बचेगा, तो कितना हो गया 18 एक टाइम्स में 1771, यानी रिमाइंडर कितना हो गया हमारे पास 29 आ गया। लेकिन हमें रिमाइंडर तो बचना चाहिए था 5, यानी 29 में क्या माइनस करें यहां पे कि हमें रिमाइंडर 5 बचना चाहिए, क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग देखो यही कहा गया है। तो बताओ ऑप्शन चेक कर लें, अरे 5 बचने के लिए यहां पे 24 ही माइनस करोगे तभी तो 5 बचेगा, तो option number A is the right answer. आसानी से कर लिया हम लोगों ने इस क्वेश्चन को। बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो जाते हैं, क्यों कंफ्यूजन होना, देखो ध्यान से, ये जो आया हमारा LCM, क्योंकि 1800 में से क्या सबट्रैक्ट करें, यानी भाग दे लो, यानी रिमाइंडर 29 आना चाहिए था, लेकिन according to the question remainder 5 आना चाहिए, यानी क्या माइनस करना पड़ेगा इसमें, 24 माइनस करना पड़ेगा, तो रिमाइंडर 5 आ जाएगा। चलो नेक्स्ट।
नेक्स्ट में आ जाओ, देखो ध्यान से क्या दिया गया है हमारे पास, क्वेश्चन पढ़ो। Four runner started running simultaneously from a point of a circular track, okay, they took 400 second, 600 second, 720 second and 900 second completely one round. यानी देखो एक सर्कुलर ट्रैक है, ठीक है, यहां से चलना शुरू करते हैं, चार रनर हैं यानी रनिंग करने वाले, दौड़ने वाले पर्सन है। एक जो है टाइम ले रहा है 400 सेकेंड, दूसरा है 600 सेकेंड, 720 सेकेंड और इतना सेकेंड में एक कंप्लीट राउंड। अगर यहां से चल रहा है तो यहां से दौड़ के यहां तक आना, यानी एक कंप्लीट राउंड करने में इतना इतना समय ले रहे हैं। आगे बढ़ो, after how much time did they meet at a starting point for the first time since the race started, यानी जहां से रेस स्टार्ट किए थे अगेन वो यही पॉइंट पे आके कब मिलेंगे तो वो टाइम बताना है। तो हम क्या लेते हैं, इन सभी का LCM यानी 400, 600, 720 और 900 का हम क्या लेना पड़ेगा LCM. अब देखो ध्यान से, कॉमन सेंस लगाओ, मैं सबसे बड़ा नंबर LCM में सबसे बड़ा नंबर पकड़ लेता हूं 900। देखो LCM फास्ट कैसे निकालोगे, इसका काम हो गया खत्म। अब देखो ध्यान से, अगर मैं बात करूं ये तो इसमें 10 तो ऑलरेडी है, 72 हो गया, 8 इंटू नाइन, नाइन हो गया। देखो ध्यान से, 10 तो ऑलरेडी आ गया, 9 तो ऑलरेडी आ गया, इस 8 में 2 इंटू फोर ऑलरेडी है, 2 इसमें ऑलरेडी है 10 में, यानी सिर्फ बचा क्या आप 4, यानी 4 हो गया, एक और 4 से मल्टीप्लाई कर दो, इसका भी काम खत्म हो गया। अब देखो ध्यान से, नौ चौके छत्तीस सौ, छह सौ से डिवाइड हो जाएगा, 400 3600 को डिवाइड कर पाएगा, तो इन दोनों का अब रोल रहा ही नहीं, यानी LCM कितना हो गया 3600 सेकेंड। और यही जो है इन सभी टाइम का LCM जो लेते हैं यही आ जाएगा कि यहां पे दोबारा अगेन मीटिंग करेंगे स्टार्टिंग पॉइंट पे तो वो तीन छत्तीस सौ सेकेंड लगेगा। Option number C is the right answer. CHSL 3/6/2012 का क्वेश्चन पूछा गया है, अच्छा क्वेश्चन है। चलिए move to the next. LCM of two number is 56 times their HCF। LCM जो है 56 टाइम्स ऑफ क्या है HCF, ये क्वेश्चन में दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, with the sum of their HCF and LCM is इतना, हमारे पास क्वेश्चन में दिया गया है कि HCF प्लस LCM का सम कितना दिया गया है 1710। One number is 240 then other number. सबसे पहले देखो ध्यान से, LCM के जगह पे हम रखेंगे 56h, यानी h plus 56h is equal to 1710, add हो जाएगा यानी 57h is equal to 1710। अब देखो ध्यान से, उन्नीस तिया संतावन, उन्नीस नवा एक सौ इकहत्तर, तीन से ये 30, यानी HCF आ गया हमारे पास 30। अब देखो ध्यान से समझना बात को, आपने फॉर्मूला पढ़ा है, फॉर्मूला क्या पढ़ा है, LCM into HCF is equal to product of first number into second number. LCM कितना है क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग 56 इंटू एच, एच है कितना 30, into HCF है कितना 30 is equal to first number question के अकॉर्डिंग दिया गया है 240, सेकेंड नंबर मान लो एक्स। देखो ध्यान से, 30 से 8 टाइम्स में कैंसिल हो गया, 8 से 7 टाइम्स में, तो 30 इंटू सात यानी 210, यानी दूसरा नंबर कितना होना चाहिए 210। कौन सा है answer? Option number D correct answer. CGL ग्यारह चार दो हजार बाईस को क्वेश्चन पूछा गया मॉर्निंग शिफ्ट में। चलिए move to the next. Next question देखो, क्वेश्चन नंबर 104 देखो क्या दिया गया है। Which is the smallest multiple of 7 which leaves 5 as a remainder in each case when divided by 8, 9, 12 and 15। यानी पहला चीज जो स्मॉलेस्ट नंबर है, स्मॉलेस्ट मल्टीपल चाहिए, यानी ये स्मॉलेस्ट मल्टीपल किसका, 7 का। तो आंसर जो होना चाहिए वो 7 से डिवाइड होना चाहिए। स्मार्ट अप्रोच यही कहता है कि पहले चेक कर लो, आंसर जो होना चाहिए 7 से डिवाइड होना चाहिए। स्मॉलेस्ट 7 से डिवाइड ये हो रहा है, सात पांच पैंतीस, पंद्रह सात से डिवाइड नहीं होगा। अब इन दोनों में स्मॉलेस्ट कौन सा है, ये वाला, सात इकाई सात, पच्चीस सात से डिवाइड नहीं होगा। अब इन दोनों में स्मॉलेस्ट कौन है, ये है, तो सेवन वन जा सेवन, अड़तीस बचा सात पांच पैंतीस, सात पांच, ये सात से डिवाइड हो रहा है, मल्टीपल है यानी सात का, सात लिखे इक्कीस बयालीस, सात छक्के बयालीस, पांच बच गया रिमाइंडर, ये तो कटेगा ही नहीं। यानी तीनों ऑप्शन में सिर्फ एक ही ऑप्शन था यार जो सात का मल्टीपल था। बारह चार दो हजार बाईस को स्मार्ट अप्रोच से हमने क्वेश्चन को डायरेक्टली कर लिया बिना कैलकुलेशन किए। अदरवाइज आप कॉन्सेप्चुअल अप्रोच लगाओगे तो कैसे करोगे, देखो ध्यान से, कॉन्सेप्चुअल अप्रोच से कैसे करोगे, कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग। देखो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि मेरा मैथ स्पेशल बैच है ना, वो आप ज्वाइन कर लोगे तो आपको बहुत ज्यादा सीखने को मिल जाएगा और आप क्वेश्चंस को सेकंड में करना शुरू कर दोगे अगर आप मिनट में कर रहे थे तो। देखो कॉन्सेप्ट में क्या करोगे, आठ नौ बारह पंद्रह का LCM लो, एट नाइन ट्वेल्व एंड फिफ्टीन का LCM लोगे तो LCM क्या होगा, देखो ध्यान से, पहले पंद्रह और बारह का LCM साठ हो गया, इसको हटा दो, आठ में चार आ गया दो, देखो नाइन में तीन इंटू थ्री, तीन में ऑलरेडी आ गया तीन, एक और रह गया एक सौ अस्सी बचा, आठ में चार ऑलरेडी है दो, यानी LCM कितना हो गया तीन सौ साठ हो गया, LCM हमने तीन सौ साठ ले लिया। अब देखो ध्यान से समझना बात को, हमें क्या चाहिए, अब कॉमन सेंस लगाओ, जो नंबर होगा वो नंबर क्या होगा, तीन सौ साठ के प्लस रिमाइंडर, रिमाइंडर कितना बच रहा है पांच, और ये जो नंबर होना चाहिए मल्टीपल ऑफ सेवन होना चाहिए, नहीं ये जो नंबर होना चाहिए ये सात से डिवाइड होना चाहिए, यही कंडीशन है ना पहला। देखो ध्यान से, तो सात पांच पैंतीस, पैंतीस हो गया दस, सात का सात, यानी रिमाइंडर कितना बचा थ्री, यानी थ्री के प्लस फाइव बाई सेवन। अब के की ऐसी वैल्यू लो जो सात से डिवाइड हो, यानी के की वैल्यू अगर मैं कितना लूं तीन लूं, तो के की वैल्यू अगर मैं थ्री लेता हूं तो three into three nine plus five यानी फोर्टीन, फोर्टीन बाई सेवन, यानी कैंसिल हो रहा है, यानी मल्टीपल आ गया, यानी के की वैल्यू हमें कितना लेना पड़ेगा तीन लेना पड़ेगा, के की वैल्यू तीन लेना पड़ेगा, तो नंबर ये है तीन सौ साठ इंटू थ्री प्लस फाइव यानी छत्तीस दिया होता है एक सौ आठ प्लस फाइव यानी एक हजार पचासी आएगा।
one zero eight five, one zero eight five. क्या हम इतना करके एग्जाम में करेंगे? नहीं, क्योंकि हमें दिख रहा था मल्टीपल ऑफ सेवन ऑप्शन में एक ही था, और ये क्वेश्चन मैंने अपने से क्रिएट नहीं किया हूं। देखो बारह चार दो हज़ार बाईस को मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा गया था। तो हम स्मार्ट अप्रोच करेंगे। आपके माइंड में आ रहा था सर दो नंबर आ जाते सेवन का मल्टीपल, तो उसमें भी हम स्मॉलेस्ट चेक कर लेते तो स्मॉलेस्ट वाला होता। अगर फिर भी तीन नंबर आते तो फिर बेसिक से अप्लाई करते, लेकिन इतना तो नहीं होता ना वेरिएशन। चलिए, क्योंकि मैं अपने से तो क्वेश्चन क्रिएट नहीं कर रहा हूं, सारे आपके एग्जाम के ही क्वेश्चन हैं। Next, A and B are two prime number. देखो ध्यान से, ए और बी जो है दो प्राइम नंबर है, such that A greater than B, A greater than B है। आगे बढ़ते हैं, LCM, LCM क्या है? 209। अब जानते हो दो प्राइम नंबर होगा तो LCM क्या होता है, उन दोनों का प्रोडक्ट ए और बी, इसका प्रोडक्ट कितना आना चाहिए 209। और ए और बी क्या है हमारे पास, प्राइम नंबर है। अब अब यहां पे हमें थोड़ा सा बहुत सारे लोगों को दिक्कत आएगी, लेकिन हमें दिक्कत नहीं आएगी अगर आपके पास, मैंने कई बार बोला हूं कि वन से लेकर के 200 तक प्राइम नंबर फास्ट लिखने आना चाहिए, यानी फिंगर टिप्स पे होना चाहिए। जैसे देखो two three five seven eleven thirteen, thirteen के बाद सेवनटीन, सेवनटीन के बाद नाइनटीन, नाइनटीन के बाद आगे चेक करते, लेकिन मेरे को दिख रहा था, देखो ध्यान से, यहां से इन्हीं दोनों का मल्टीप्लाई तो आ रहा है हमारे पास, क्योंकि यूनिट डिजिट नाइन आना चाहिए। नाइन कब आ सकता है, देखो ध्यान से, तेरह में तीन का मल्टीप्लाई करूंगा तो नाइन आएगा, बाकी लेकिन उनतालीस तो है नहीं, इसको हटा दो। उन्नीस में ग्यारह का मल्टीप्लाई करने पे यूनिट डिजिट नाइन आ रहा है, चेक कर लो, नाइनटीन इंटू इलेवन मल्टीप्लाई करने पे टू जीरो नाइन आ रहा है। कैसे, ग्यारह का मल्टीप्लाई जानते हो, नाइन नौ एक दस और दो आ रहा है, यानी उन्नीस इंटू ग्यारह। दूसरी बात माइंड में आ रहा सर आपने बी को क्यों नहीं नाइनटीन लिया, क्योंकि ए बड़ा है बी से, यानी ए जो है नाइनटीन होगा, बी जो है इतना इलेवन होगा। अब हमें निकालना किसकी वैल्यू है, इसकी। और ये चीजें तब आप सोच पाओगे जब आपके पास one to two hundred prime number पता होगा। ये पता होना चाहिए, मिनिमम रिक्वायरमेंट है। देखो ध्यान से, ए स्क्वायर उन्नीस का स्क्वायर होता है तीन सौ इकसठ माइनस बी यानी इलेवन, यानी कितना हो जाएगा three fifty is the right answer. Three fifty कौन सा है, option number A is the right answer. देखो बारह चार दो हजार बाईस को इवनिंग शिफ्ट में पूछा गया है। मैं ये इतना समझाने के लिए किया हूं, अदरवाइज मेरे को पता है उन्नीस इंटू ग्यारह कितना होगा टू जीरो सेवन। देखो आज भी बता दे रहा हूं रिपीट कौन कौन सा चीजें हुई है, देखो ध्यान से, उन्नीस इंटू ग्यारह कितना हो गया टू जीरो सेवन। एक बार पूछा था सत्रह इंटू तेरह कितना होगा, तो कितना हो जाएगा सत्रह तिया इक्यावन, पांच सत्रह और पांच बाईस।
170 प्लस 21, सॉरी 191 होगा, कितना होगा, सत्रह तिया इक्यावन, सत्रह और पाँच बाईस होगा ना, यानी 170 प्लस इक्यावन, हाँ 221। ये दोनों पूछे गए हैं बार बार, ये दोनों पूछे गए हैं। प्राइम नंबर दोनों का प्रोडक्ट पूछा गया 221, इनका प्रोडक्ट और भी कुछ आ सकता है, तेरह सात इक्यानवे, तेरह, तेरह और नौ बाईस, ठीक है। तो इस तरह से हम आसानी से ये दोनों पूछे गए हैं, तो इसको स्टार मार्क कर लेना, कभी भी आपसे पूछा जा सकता है। दो नंबर का प्रोडक्ट टू टू वन है और प्राइम नंबर होना चाहिए, तो तेरह और सत्रह होना होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखो क्या दिया गया है, question number 106, what is the five digit list number. देखो पांच डिजिट का लिस्ट नंबर चाहिए, which when decreases by seven divisible by इतना इतना इतना। देखो ध्यान से क्या कहा गया, लिस्ट नंबर जो होना चाहिए अगर सात उसमें हट डिक्रीज कर दिया यानी सात माइनस कर दिया जाए तो वो इससे डिवाइड होना चाहिए। अब एक तो तरीका है इसको बेसिक से करो, मैं आपको बताऊंगा स्मार्ट अप्रोच। स्मार्ट अप्रोच क्या कहता है कि जो पांच डिजिट का नंबर है ये यही होगा, ऊपर से उसमें क्या चाहिए, लिस्ट चाहिए। सबसे छोटा नंबर देखो कौन सा है हमारे पास, ये है, इसमें सात माइनस करो, सात माइनस करोगे तो one double zero six zero आएगा। उसके बाद ये नंबर जो होना चाहिए पंद्रह चौबीस अट्ठाईस और बत्तीस से डिवाइड होना चाहिए। देखो ध्यान से, पंद्रह पहले देखो नाइन से तो कहीं नहीं आ रहा है, तो तीन एंड पांच पंद्रह से डिवाइड होता है, तीन से डिवाइड होगा क्या, छह एक सात यूनिट डिजिट सम सात आ रहा है, सात कभी भी तीन से डिवाइड नहीं होता। अब नेक्स्ट देखो ये है, इन दोनों में, इन तीनों में छोटा, अगर ये हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा सेवन जीरो, सात माइनस करूंगा तो सेवन जीरो आ जाएगा। क्या ये तीन से डिवाइड हो रहा है? नहीं हो रहा है। सात एक आठ तीन से डिवाइड नहीं होगा तो कभी भी क्या वो पंद्रह से डिवाइड होगा? नहीं होगा। अब आ जाओ, इसमें सात माइनस करूंगा, देखो ध्यान से, इसमें अब इन तीनों में छोटा कौन सा है, ये है, बड़ा वाला चेक कर लूं, अगर ये आंसर होगा, नहीं होगा तो ये हो जाएगा। देखो ध्यान से, इसमें सात माइनस करूंगा तो ये जीरो, क्या ये तीन से डिवाइड, नौ एक दस, तीन से डिवाइड नहीं हो रहा है, तो एक ही ऑप्शन बच गया। देखो ध्यान से, सात से डिवाइड, सात माइनस करोगे तो आठ एक नौ, तीन से भी डिवाइड होगा, यानी पंद्रह चौबीस अट्ठाईस बत्तीस से होगा। तीन ऑप्शन हमने एलिमिनेट कर दिया तो बचा ही क्या यार जो हमें टेंशन लेने की जरूरत है। स्मार्ट अप्रोच आ गया। अगर आपको ये सीखना है ना, मैं अगेन बोलूंगा, रिकमेंड करूंगा कि फाइव डबल नाइन मैंने फर्स्ट थ्री हंड्रेड स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही मिनिमम कॉस्ट रखा हूं। इसमें आप हर एक तरह की जो एबिलिटी मैं आपको सिखा रहा हूं यहाँ पे आप सीखोगे तो एग्जाम में आप खुद करना शुरू कर दोगे और ये स्टार्टिंग डे से आपको मजा आने लगेगा इस कोर्स में। तो अगर आप मैथ स्पेशल कोर्स लेना चाहते हो ले सकते हो, कोई मैंडेटरी नहीं है। अगर आपने कहीं से भी पढ़ा है, अगर आप सेटिस्फाइड हो तो नो नीड टू ज्वाइन, लेकिन अगर आपने को दिक्कत आ रही है then definitely ज्वाइन कर सकते हो। अदरवाइज देखो इस क्वेश्चन को कैसे करोगे, बेसिक से 15, 24, 28 और 32 का LCM निकालोगे। पहले LCM निकालोगे तो वो क्या होगा, ध्यान से देखना।
LCM निकालो, तो मैं बोलूंगा इसको ध्यान से देखना, 32 का टेबल ले लो, 96 लूंगा तो 96 लूंगा तो 24 भी खत्म हो जाएगा, क्योंकि 24 चौके छियानवे, ये दोनों का काम हो गया खत्म। अब देखो ध्यान से, चौ-, चौदह चौके छप्पन होता है ना, चौदह छह के चौरासी, नहीं देखो ध्यान से, अब ध्यान से देखो, इसको मैं ब्रेक कर सकता हूं चार इंटू सात, चार तो ऑलरेडी 96 में है, यानी सात LCM में सात आएगा, इसका भी काम हो गया खत्म। अब 15 में देखो ध्यान से, 15 का मतलब है पांच इंटू तीन, पांच तो है, तीन तो इसमें शामिल है, पांच नहीं है तो पांच से मल्टीप्लाई कर दो। अब देखो ध्यान से LCM कितना हो गया वो देखो मल्टीप्लाई करो, पहले मैं क्या करता हूं सात का मल्टीप्लाई कर देता हूं, सात छक्के बयालीस, कैरी चार, नौ सात तिरसठ, तिरसठ और चार सड़सठ, इसमें पांच का मल्टीप्लाई कर दो, यानी कितना हो जाएगा दो तिया छः, दो तिया छः, दो छक्के बारह, इतना, यानी हमारा LCM आ गया इतना। अब ये जो LCM आया, अब इससे क्या करते हैं, यानी ये जो आया पांच डिजिट का लिस्ट नंबर लो, एक दो तीन चार पांच, इससे इसको डिवाइड करोगे, इससे इस नंबर को डिवाइड करोगे 3360 को, तो कितनी बार में जाएगा, हम्म कितनी बार में जाएगा, थ्री टाइम्स में ले लो, थ्री टाइम्स में देखते हैं तो जीरो छेतली अट्ठारह, तितली के नौ एक दस, ज्यादा हो जा रहे हैं ना, दो टाइम्स में लेना पड़ेगा, हाँ जी दो टाइम्स में लेना पड़ेगा, तो दो टाइम्स में ले लो तो कितना हो गया, साठ दूनी एक सौ बीस, तैंतीस का डबल छाछठ और एक सड़सठ, सिक्स सेवन आ जाएगा, यानी जीरो एट, ये बचा हमारे पास नौ में से दो, ये बचे थ्री, आया इतना। अब देखो ध्यान से, हमारा जो नंबर जो होगा वो नंबर क्या होगा, इतना तो होता, यानी एक दो तीन चार पांच प्लस इन दोनों में से डिफरेंस लेते हैं, डिफरेंस लोगे तो 3380 में से 60 में से 160 में से 80 जाएगा 80, ये बच गया हमारा 32, 80 बचा, ये रहा 80। लेकिन ये जो नंबर आया कितना आया, देखो ध्यान से, वन ट्रिपल, देखो ध्यान से समझना बात को, वन पे चार पांच में 80 जोड़ोगे तो ये आ जाएगा पांच डिजिट का नंबर। लेकिन ये कब आ रहा है, ध्यान से देखो ये कब आ रहा है, जो लिस्ट नंबर है, मान लो लिस्ट नंबर एक्स था, उसमें सात माइनस करने पे जो नंबर आ रहा था उसके बारे में ये सारी इंफॉर्मेशन थी, यानी ये जो नंबर आया ये वाला आया one double zero eight zero, हमें लिस्ट नंबर एक्स चाहिए, एक्स चाहिए तो और ऐड कर दो सात, यानी one double zero eight zero plus seven, यानी one double zero eight seven. कौन सा आंसर देखो। लेकिन क्या हम इतना अपना टाइम बर्बाद करेंगे एग्जाम में? नहीं करेंगे। अगर आप कर रहे हो तो आप सबसे रॉन्ग डायरेक्शन में हो, यानी आपके कॉन्सेप्चुअल तो क्लियर हो, कॉन्सेप्ट की नॉलेज है, लेकिन आपके पास स्मार्ट अप्रोच नहीं है, लॉजिकल अप्रोच नहीं है। लॉजिक के अकॉर्डिंग चलोगे तो आसानी से कर लोगे, डिजिबिलिटी रूल का कॉन्सेप्ट नहीं है आपके पास। नेक्स्ट, What is the greatest four digit number, चार डिजिट का बड़ा से बड़ा number, which on being divided by इतना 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 लिप्स इतना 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 रिमाइंडर बच रहा है। देखो ध्यान से, पहले हमें इसका क्या लेना पड़ेगा, LCM. अब देखो एक चीज और देखो ध्यान से, सिक्स माइनस फोर डिफरेंस दो आ रहा है, सेवन माइनस फाइव डिफरेंस दो आ रहा है, एट माइनस सिक्स यानी डिफरेंस दो आ रहा है, यानी लास्ट में इसके डिफरेंस को माइनस करते हैं। पहले देखो नंबर जो होना चाहिए, LCM क्या होगा, LCM होगा छह सात आठ का LCM कितना हो जाएगा, तो देखो ध्यान से, अगर मैं बात करूं आठ इंटू सात LCM में तो होगा, इसमें कोई भी कॉमन नहीं है। इसको लिख सकता हूं दो इंटू थ्री, दो तो ऑलरेडी शामिल है आठ में, यानी तीन और मल्टीप्लाई कर दो। LCM कितना हो गया, देखो ध्यान से, इक्कीस इक्कीस इंटू आठ वन सिक्सटी एट आ गया, LCM हमारा वन सिक्सटी एट आया। अब देखो ध्यान से, ऐसे क्वेश्चन में हम करते क्या हैं, बड़ा से बड़ा चार डिजिट का नंबर लो, एक दो तीन चार, उसको हम क्या करेंगे वन सिक्सटी एट से डिवाइड करेंगे, सोलह पाँच अस्सी, सोलह छह के छियानवे चला जाएगा क्या, अड़तालीस और छियानवे नहीं, सोलह पाँच अस्सी, यानी आठ पाँच चालीस, सोलह पाँच अस्सी, चार चौरासी हो गया, यानी नाइन हो गया, ये फाइव हो गया और ये वन हो गया, नाइन। अब कितनी बार में जाएगा, सोलह छह के छियानवे नहीं, पाँच पाँच सोलह पाँच अस्सी हो जाएगा, सोलह सात एक सौ बारह, सोलह आठ एक सौ सोलह नवा एक सौ चौवालीस, बहत्तर एक सौ चौवालीस और सात हम्म हो जाएगा, नाइन टाइम्स में ले जाओ, नौ आठे बहत्तर कैरी हो गया सात, सोलह नवा एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस और सात वन फिफ्टी वन, हमारा आया कितना यहाँ पर देखो ध्यान से, सेवन आ गया और ये हो गया एट, कैंसिल। अब देखो जो बड़ा से बड़ा नंबर इतना था वन थ्री नाइन, उसमें से हम ये वाला माइनस करते हैं, रिमाइंडर वाला माइनस, और जो डिफरेंस था वो भी माइनस करेंगे, माइनस टू, यानी एक दो तीन चार माइनस एट्टी नाइन, यानी कितना हो गया नाइन नाइन तो हो गया, वन जीरो आ जाएगा, नाइन नाइन वन जीरो आपका answer option number A. CGL अठारह चार दो हजार बाईस को पूछा गया था क्वेश्चन। अब देखो ध्यान से समझना बात को, ये आसानी से हमने कर लिया। दूसरा केस क्या कर सकते थे, अलग अलग चेक करके निकालते, उससे बेटर था, ये आसानी से कर लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट में आ जाओ। Three number in the ratio in the proportion is three is to eight is to fifteen, LCM is इतना। आगे बढ़ते हैं HCF, देखो ध्यान से, थ्री एक्स एट एक्स और फिफ्टीन एक्स है, LCM क्या होगा, एक्स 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 कॉमन है, पंद्रह में तीन ऑलरेडी आ जाएगा, पंद्रह इंटू आठ एक सौ बीस एक्स, उसकी वैल्यू क्वेश्चन में एट टू एट जीरो दिया गया, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, बारह से बारह पाँच साठ, बारह छः बहत्तर, बारह छः बहत्तर, बारह नौ एक सौ आठ, यानी x की वैल्यू सिक्सटी नाइन आ गया। और हमें HCF चाहिए, इन सभी में कॉमन क्या है, कॉमन HCF यानी x ही तो है, और x की वैल्यू कितनी आ जाएगी sixty nine. Option number B correct answer. CGL उन्नीस चार दो हजार बाईस को मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा गया था क्वेश्चन। चलिए move to the next. The list number which should be added to इतना, okay, so that sum is exactly divisible by इतना इतना इतना। ध्यान से देखोगे, एक तो तरीका है स्मार्ट अप्रोच। क्या है स्मार्ट अप्रोच? बेसिक से कर लो। हमें लिस्ट नंबर क्या ऐड इसमें करें कि वो चार पांच छह और आठ से डिवाइड हो जाए। तो पहले देखो ध्यान से, हम पहला लिस्ट नंबर ऐड करना है ना, लिस्ट नंबर सत्ताईस ऐड कर लो। देखो ध्यान से, इसमें सत्ताईस ऐड करोगे तो सत्ताईस दूनी चौवन, सिक्स फाइव फोर। क्या ये, क्या ये चार से, देखो क्या ये चार से डिवाइड हो रहा है? चौवन चार से डिवाइड नहीं होगा, काम हो गया खत्म। आ जाओ नेक्स्ट स्मॉलेस्ट नंबर कौन सा है, या गो थ्रू ऑप्शन। चलो नेक्स्ट स्मॉलेस्ट नंबर थ्री नाइन हो गया। थ्री नाइन ऐड करोगे तो नौ सात सोलह तीन दो पांच एक छः थ्री सिक्स। क्या ये चार से डिवाइड हो रहा है? नहीं, लास्ट का दो डिजिट चार से डिवाइड नहीं होगा, ये भी हो गया खत्म। नेक्स्ट आ जाओ सेवेंटी टू ले लो। सेवेंटी टू लोगे तो कितना होगा थ्री सिक्स नाइन नाइन। देखो ध्यान से, चार से ही लास्ट का, चार का डिजिबिलिटी कहता है, लास्ट का दो डिजिट चार से डिवाइड होना चाहिए, ये भी नहीं हो रहा है, तो तीन नहीं हो गया, तो इसको चेक करने की जरूरत है क्या? नहीं है, आंसर आ गया। तीन ऑप्शन हमने एलिमिनेट कर दिया तो ऑलरेडी ऑप्शन आ गया, हमें चेक करने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज आप क्या करोगे, चार पांच छह और आठ का लोगे LCM. LCM कैसे लोगे, देखो ध्यान से, चार आठ चार छह आठ का LCM तो चौबीस होगा और पांच कॉमन नहीं है तो पांच से मल्टीप्लाई यानी एक सौ बीस हो गया। अब इस एक सौ बीस को, एक सौ बीस को क्या करोगे, उससे डिवाइड करोगे थ्री सिक्स टू सेवन से। देखो ध्यान से, तो कितना बार में, थ्री टाइम्स में, बारह तिया छत्तीस, यानी कितना हो गया टू नहीं आया, सेवन नहीं जीरो, यानी रिमाइंडर कितना हुआ, देखो ध्यान से। लेकिन हमें क्या माइनस करना है, कहा गया क्या ऐड करना है ना, इसमें क्या ऐड करना है, तो इन दोनों का डिफरेंस ऐड कर दो, यानी एक सौ बीस माइनस सत्ताईस ऐड, इन दोनों का डिफरेंस ही ऐड करना पड़ेगा हमें, यानी कितना हो जाएगा नाइन्टी थ्री आ जाएगा। यानी नाइन्टी थ्री ऐड अगर इसमें हम कर दें तो हमारा काम हो जाएगा, यानी option number A is the right answer. ठीक है, तो CGL बीस चार दो हजार बाईस को ये था हमारा कॉन्सेप्चुअल अप्रोच भी बता दिया और स्मार्ट अप्रोच तो आप जान ही गए। मैं आपको हर एक चीज का एक एक नहीं दो दो सॉल्यूशन इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हमें एग्जाम में स्मार्ट अप्रोच करना है, ये तो आप कॉन्सेप्ट सीखने पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हो। चलिए एक सौ दस इस वीडियो में इतना ही तक रखते हैं इस क्वेश्चन को लास्ट मानते हुए, और जो बच गया अब कितना क्वेश्चन बचा, फिफ्टीन क्वेश्चन सिर्फ बचाना इसके बाद, यानी एक सौ ग्यारह से एक सौ पच्चीस यानी पंद्रह क्वेश्चन बच गया, उसको हम कल कर लेंगे। ठीक है, LCM and HCF of two number is इतना एंड इतना, okay.
Sum of two number is 75, okay, find the greater number. देखो ध्यान से, HCF LCM दिया गया हमारे पास 90, HCF दिया गया 15, तो नंबर क्या होगा 15a 15b, और उन दोनों का सम कितना है 75, यानी 15 इन दोनों का सम ऐड करोगे तो 15 कॉमन a plus B वो किसके बराबर है 75 के बराबर है, यानी a plus B कितना हो गया, a plus B हो गया हमारे पास 5, यानी a plus B कितना हो गया 5। अब आते हैं क्वेश्चन क्या दिया गया, अब देखो ध्यान से, क्वेश्चन में ग्रेटर नंबर कहा गया है। अब इन दोनों में ग्रेटर नंबर कुछ भी हो सकता है। देखो अब मैं क्या करने जा रहा हूं, एक चीज और आप जानते हो, रुको, हमें चाहिए ग्रेटर नंबर ना, तो या तो इस तरह से कर सकते हैं या तो फिर एक और तरीका होगा, product of two number lengthy होगा यार, उससे बेटर है देखो इसको थोड़ा सा और शॉर्ट कर लो। देखो ध्यान से, LCM हमारे पास 90 है, HCF हमारे पास है 15, ध्यान से समझना बात को। नंबर मान लेता हूं एक्स वाई है, दोनों का सम यानी एक्स प्लस वाई, वो क्वेश्चंस में कितना है, हमने नंबर सपोज ये किया है, चाहते तो उस तरह से भी बना सकते हैं, मैं बता दूंगा, पहले इसको कर लो। 75 हो गया, और आप जानते हो LCM into HCF, LCM into HCF is equal to product of two number, two number का प्रोडक्ट एक्स वाई, यानी एक्स वाई कितना हो गया, एक्स वाई हो गया हमारे पास, एक्स वाई हो गया हमारे पास पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, डबल जीरो आ गया, सॉरी पंद्रह नवा एक सौ पैंतीस, तेरह सौ पचास आ गया। अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ग्रेटर नंबर, यानी एक्स और वाई दोनों निकालने पड़ेंगे। एक तो तरीका क्या है, लेंदी होगा क्या, एक्स माइनस वाई निकाल लो। देखो ध्यान से, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर करोगे या एक्स माइनस वाई निकालोगे, देखो ध्यान से, एक्स माइनस वाई को इस तरह से लिख सकते हो, एक्स, एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर लिख सकते हो, एक्स प्लस वाई का whole square minus two A B plus two A B, यानी आना चाहिए क्या माइनस टू ए बी, यानी फोर एक्स वाई, बैलेंस कर दिया, ये फॉर्मूला होता है। अगर मैं इसको रूट हट, यहां से रूट हटा दूं इसका, तो ये अंदर रूट में चला जाएगा। हाँ जी, अब देखो ध्यान से, अंदर रूट एक्स प्लस वाई यानी 75 का whole square minus four into X Y, X Y कितना है 1350, ये तो लेंदी ही लग रहा है, चलो फिर भी 75 का स्क्वायर निकालना बहुत आसान है। कैसे, एंड विथ 5 से है तो 5 का स्क्वायर 25, 7 से एक आठ, एक बढ़ा लो नंबर, आठ, आठ इंटू सात यानी 56 माइनस, देखो ध्यान से, पचास चौके दो सौ कैरी हो गया, दो तेरह चौके बावन और दो चौवन, कितना आ गया 225 आया, अंदर रूट 225 आ गया ये, क्योंकि दो, दो सौ पच्चीस आ गया, और 225 किसका होता है 15 का स्क्वायर यानी 15 आ गया, यानी x माइनस, देखो x प्लस वाई आया हमारे पास 75, X minus Y कितना आ गया, 15 आ गया। अब बताओ x निकालना है, देखो x निकालना है, x निकालना है तो क्या करोगे, इन दोनों को ऐड कर लो, 75 प्लस 15 यानी कि 90 बाई टू यानी 45 आ गया। दूसरा y निकालना है तो क्या करोगे, इन दोनों का डिफरेंस 60 डिवाइडेड बाई टू यानी कि 30। तो बताओ थर्ट, एक है 30 और दूसरा है 45, हमें ग्रेटर नंबर चाहिए यानी 45 होगा। Option number A is the right answer. तो हमने आसानी से कर लिया इस क्वेश्चन को, आसानी से कर लिए। इस तरह से भी कर सकते थे क्वेश्चन, आसानी से हो जाएगा आपका। नहीं तो यहाँ पे देखो, ये तो मैंने फॉर्मूला अप्रोच अप्लाई कर दिया, आप हीट एंड ट्रायल भी कर सकते थे। कैसे, ऑप्शन में दिख रहा था ना 45 इसी तरह के आसपास, अगर मैं इसको ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी चलूं, अगर 45 लूं तो दूसरा नंबर क्या होना चाहिए 30, वो कितना होगा 75, मैच कर रहा है, हाँ जी 45 और इंटू तीस कितना होता है 35, 45 तीन एक सौ पैंतीस होता है, यानी हाँ जी हिट एंड ट्रायल भी ऑप्शन का एलिमिनेशन का लेकर के कर सकते थे तो हमारा मैच करता है, यानी एक होता 45 और दूसरा होता 30। कैसे, देखो ध्यान से, यहाँ पे मैं समझा रहा हूँ। अगर ये फॉर्मूला से नहीं करते तो क्या करते, x प्लस वाई हमारे पास था 75 और एक्स वाई था हमारे पास कितना 1350। अब कॉमन सेंस लगाओ, देखो मेरे पास एक हिंट मिल रहा है, ऑप्शन से मेरे को दिख रहा था कि मैं सपोज अगर 45 समझूं, मान लो इसको 45 समझूं, तो ये 30 होगा तभी तो 75 होगा। क्या इन दोनों का मल्टीप्लाई 45 इंटू तीस, क्या ये 1350 आ रहा है, तो आ रहा है, यानी एक नंबर 45 था और दूसरा नंबर 30 था, दोनों में बड़ा कौन सा है 45, तो 45 आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। इस तरह से हम आसानी से कर सकते थे। सीजीएल 21/4/2022 को क्वेश्चन पूछा गया था, तो कोई दिक्कत नहीं। आपके माइंड में एक और चीज आ रही होगी कि सर जो आप पहले स्टार्टिंग में करा रहे थे उससे लेंदी हो जाता, बट मैं करा भी दे रहा हूं उस तरह से भी। देखो ध्यान से, HCF हमारे पास 15 है तो नंबर क्या होगा 15a 15b, कोई दिक्कत नहीं है यार। सम दोनों नंबर का 15 कॉमन a प्लस बी, उसकी वैल्यू दी गई है 75, तो a प्लस बी कितना आ गया है, a प्लस बी आ गया हमारे पास 5। अब आ जाओ, आप जानते हो LCM इंटू HCF, LCM कितना है 90, HCF कितना है 15, is equal to product of first number and second number, यानी 15a इंटू पंद्रह बी, क्योंकि नंबर हमने माना था 15a 15b, एक 15 से 15 कैंटिल, एक से 6, यानी ये कितना आ गया ए बी, ए बी आ गया हमारे पास सिक्स। ये तो और आसान ही हो गया, चलो इस तरह से और आसान हो गया यार, हिट एंड ट्रायल से देखो ये तो और आसान हो गया, ये तो और आसान हो गया। कैसे, दो नंबर का सम पांच आना चाहिए, प्रोडक्ट सिक्स आना चाहिए, यानी थ्री थ्री और टू ही नंबर हो सकता है। थ्री प्लस टू यानी पांच होता है, थ्री इंटू टू कितना होता है, छः होता है। मैंने झूठ मूठ उतना टाइम बर्बाद किया, इसी से आ जाता। मेरे को लगा कि हो सकता है आगे जाके कैलकुलेटिव हो जाए। यही है, हिट एंड ट्रायल हमने कर लिया थ्री, तो पंद्रह इंटू थ्री पैंतालीस, पंद्रह इंटू टू तीस, तो बताओ कौन सा नंबर बड़ा है इन दोनों में, पैंतालीस, तो ऑप्शन ए सबसे बेस्ट अप्रोच तो ये है यार, कर लो आसानी से, क्योंकि यहाँ पे हिट एंड ट्रायल आसानी से लग गया। तो ये इस तरह से आसानी से क्वेश्चन कर सकते हो आप। तो इस तरह से हमारा 110 क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। अगर आपको देखो ध्यान से, थोड़ा सा मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं, अगर आप ये मैथ स्पेशल बैच लेना चाहते हो ना, मैथ स्पेशल बैच स्टार्ट होने वाला है बहुत जल्द, यानी पाँच दिसंबर से स्टार्ट होगा, लेकिन पहली वीडियो एक दिसंबर को मिलेगी। जो स्टूडेंट्स उसमें कोर्स की पूरी शेड्यूल बताई जाएगी, जो ज्वाइन किए होंगे उनको ही मिल पाएगा ये। तो फर्स्ट 300 स्टूडेंट्स के लिए फी है सिर्फ फाइव डबल नाइन मिनिमम फी है मैथ स्पेशल बैच। अगर आप इंटरेस्टेड हो, अगर आप चाहते हो 2024 में जितने भी एग्जाम आए उसमें आप मैथ में सबसे बेस्ट स्कोर करो, तो आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आता है वहीं वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो एंड कमेंट्स करके जरूर बताओ कि इस आज के सेशन में आपको क्या सीखने को मिला। शेयर करने से बेनिफिट होगा कि मैं जितना जल्दी से जल्दी क्या होगा कोर्स को कंप्लीट, मतलब इस किसको Pinnacle की सीरीज को, बुक को पूरी तरह से कंप्लीट करा दूंगा। Thank you, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में।